सो हेलो गाइस, मैं हूं साहिल सैनी, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं हमारे चैनल techboy saini में और उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बिल्कुल ठीक होंगे। गाइस, अगर आप लोग एक स्मार्टफोन यूज़ करते हैं तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को स्मार्टफोन की जो स्टोरेज है उससे रिलेटेड एक बहुत अच्छी ट्रिक बताने वाला हूं और पर्सनली मैं इस ट्रिक को यूज़ करता हूं। गाइस, वैसे अभी हमारे स्मार्टफोन है उनमें हमें 64 GB, 128 GB या फिर 256 GB तक स्टोरेज देखने को मिल जाती है, लेकिन जो फोटोज़ वीडियोज़ है उनकी क्वालिटी अच्छी होती है जिसकी वजह से उनका साइज भी बड़ा होता है और ये स्टोरेज जो है एक टाइम पे हमें कम पड़ जाती है। और गाइस, वैसे हम अपने स्मार्टफोन की जो गैलरी है वहां से जाके जो फोटोज़ है, वीडियोज़ है या फिर जो other files है वो डिलीट कर देते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जो स्टोरेज है वो पूरी तरीके से खाली नहीं हो पाती, क्योंकि हमारे स्मार्टफोन में कुछ हिडन फाइल्स रह जाती है। और ये जो हिडन फाइल्स है ये धीरे धीरे इकट्ठा होते रहती है और हमारे स्मार्टफोन के स्टोरेज का एक काफ़ी बड़ा हिस्सा घेर लेती है। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं कि कैसे आप इन हिडन फाइल्स को स्मार्टफोन की स्टोरेज से डिलीट कर सकते हो। और गाइस, अभी के लिए मैं samsung का स्मार्टफोन यूज कर रहा हूं और जो ये ट्रिक है ये सभी स्मार्टफोन में काम करने वाली है। ऐसा नहीं है कि किसी स्मार्टफोन में काम नहीं करेगी, ये सभी स्मार्टफोन्स के लिए है। तो आप अपने स्मार्टफोन में भी ट्राई कर लीजिएगा, लेकिन फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करिएगा या फिर insta और fb पे आ जाइएगा और उसका लिंक जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए अब हम चलते हैं स्मार्टफोन की स्क्रीन पर। सो गाइस, यहाँ पे अब हम आ चुके हैं स्मार्टफोन के होम स्क्रीन पे और सबसे फर्स्ट में आपको करना है अपने स्मार्टफोन में फाइल मैनेजर को search. Most of the smartphone में आपको फाइल मैनेजर देखने को मिल जाता है, लेकिन फिर भी ना मिले तो प्ले स्टोर से जाके आप जो है गूगल फाइल्स को डाउनलोड कर लीजिएगा। कुछ इस टाइप का लोगो आपको गूगल फाइल्स का देखने को मिलेगा। तो सेकंड स्टेप में अब आपको फाइल मैनेजर को ओपन करना है, चाहे आपके स्मार्टफोन में जो भी फाइल मैनेजर हो या फिर गूगल फाइल्स को, और उसमें जाके आपको अपनी स्टोरेज को चेक कर लेना है। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं 64 GB total storage है और जिसमें से 61.07 GB used हो चुकी है, यानी कि 2 to 3 GB जो स्पेस है वो खाली है यहाँ पे। और ये जो samsung का स्मार्टफोन है इसमें एक अच्छा ऑप्शन और देखने को मिलता है स्टोरेज एनालिसिस का, और यहाँ पे आके आप चेक कर सकते हो जो इमेजेस है, वीडियोस है, ऑडियोज़ है, डॉक्यूमेंट्स है, उन सब ने कितना स्पेस यूज़ किया हुआ है और उसके अलावा जो other files है उन्होंने यहाँ पे कितना स्पेस यूज़ किया हुआ है। और गाइस, अगर आप एक लेटेस्ट स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हो तो उनमें आपको ये ऑप्शन जो है सेटिंग्स में देखने को मिल जाता है। वहाँ पे आपको स्टोरेज का टोटल एनालिसिस देखने को मिल जाएगा कि इमेजेस, वीडियोस या फिर other files जो है उन्होंने कितना स्पेस यूज़ किया हुआ है। सो गाइस, अभी आप यहाँ पे देख सकते हो जो इमेजेस हैं, वीडियोज़ हैं, वो सब यहाँ पे शो कर रहा है कितने जीबी में है। लेकिन यहाँ पे एक अदर का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा 40 GB, यानी कि ये जो फाइल्स हैं इसमें ही आपको जो फालतू के फाइल्स हैं वो देखने को मिलेंगे। तो अभी यहाँ पे आपको 40 GB दिख रहा है, लेकिन इसमें कुछ काम के फाइल भी है। जैसे अगर आप कोई ऑडियो एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो, जैसे जियो सावन हो गया, स्पॉटिफाई हो गया, या फिर आपने यूट्यूब से कुछ वीडियोस डाउनलोड किए हुए हैं आपके यूट्यूब में ही, या फिर उसके अलावा आप कोई फोटो एडिटर या फिर Kine master video editor use कर रहे हो, उसमें आपने कुछ प्लगइन्स डाउनलोड किए हुए हैं, या फिर आपके जो व्हाट्सएप का बैकअप है वो भी आपके अदर्स में ही काउंट होता है। सो गाइस, जो अदर्स का स्टोरेज स्पेस है इसमें आपकी कुछ काम की फाइल भी है लेकिन कुछ फालतू के फाइल्स भी। सो गाइस, अगर आप इस डाटा को अपने स्मार्टफोन में देख पा रहे हो तो भी अच्छी बात है, अगर नहीं देख पा रहे तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इसके बाद आपको करना क्या है, आपको वापस बैक आ जाना है और यहाँ पे आपको जो है सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपके स्मार्टफोन में आपको यहीं कहीं ऊपर की तरफ 3 डॉट्स या फिर 3 लाइंस या फिर सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा। तो samsung के स्मार्टफोन में कुछ इस टाइप से आएगा सेटिंग्स। आपको सेटिंग्स में चले जाना है और वहाँ पे आपको लिस्ट में एक शो हिडन फाइल्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। और गाइस, ये जो ऑप्शन है मैंने हर स्मार्टफोन में चेक किया, जैसे vivo, oppo, redmi, सभी स्मार्टफोन के फाइल मैनेजर में मेरे को ये ऑप्शन देखने को मिला। तो आपको आसानी से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और जो गूगल फाइल्स है उसमें भी ऑप्शन दिया गया है। तो आपको सिंपली शो हिडन फाइल्स को इनेबल कर लेना है। सो गाइज, अभी यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और दिखाना भूल गया। जैसे मैंने अभी मैं शो हिडन फाइल्स को अभी के लिए बंद कर देता हूँ। उससे पहले मैं आपको जैसे जो इंटरनल स्टोरेज है यहाँ पे मैं आपको इसका टोटल स्पेस दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं सभी फाइल्स को जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पे मैंने जो सभी फाइल्स हैं, फोल्डर्स हैं, सबको सेलेक्ट कर लिया है और इनका जो टोटल स्पेस है वो अभी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं 25.79 GB। तो इन फाइल और फोल्डर्स का जो स्पेस है वो टोटल 25 GB के अराउंड है। लेकिन अब हम यहाँ बैक चलते हैं और सेटिंग्स में जाने के बाद अब हम जो है show hidden file and folders को इनेबल करते हैं और वापस से हम चलते हैं स्टोरेज में और यहाँ पे दोबारा से हम जो है सभी फाइल्स को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे फिर से हम डिटेल्स चेक करते हैं। सो गाइस, अभी आप यहाँ पे देख पाओगे 32.36 GB, यानी कि अराउंड 7 to 8 GB का जो स्पेस है वो बढ़ चुका है। और गाइस, ये जो हिडन फाइल्स एंड फोल्डर्स थे वो अब जो है विजिबल हो चुके हैं। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो ये कुछ इस टाइप के फोल्डर आपको दिख रहे हैं अलग तरीके के। यहाँ से मैं पास से आपको दिखाता हूँ, इस टाइप के फोल्डर्स आपको दिख रहे हैं। ये जो फोल्डर्स है ये हिडन फाइल्स एंड फोल्डर्स थे। और गाइस, samsung के स्मार्टफोन में ये जो फोल्डर्स है ये कुछ अलग तरीके से दिखाई देते हैं, आपको पता लग जाएगा ये हिडन फोल्डर्स है। लेकिन जो अदर स्मार्टफोन है उनके फाइल मैनेजर में ये उन्हीं के बीच में मिक्स हो जाते हैं। तो ये आपको ढूंढना पड़ेगा। पहले आप चेक कर लीजिएगा हिडन फाइल्स एंड फोल्डर को इनेबल करने से पहले कि कौन कौन से फोल्डर आपके फ़ोन में है। उसके बाद आप हिडन फाइल्स एंड फोल्डर को इनेबल कीजिएगा ताकि आपको पता लग जाए कि कौन से फाइल्स जो हैं हिडन फाइल्स थी और फोल्डर्स थे जो कि उस ऑप्शन को इनेबल करने के बाद विजिबल हुए हैं। तो यहाँ पे ये जो फोल्डर्स हैं ये देख सकते हैं आप। तो अभी मैं आपको ये दिखाता हूँ, ये जो फोल्डर्स आपको अलग अलग जो फोल्डर्स आपके जैसे पिकार्ट हो गया, इसके अंदर भी ये फोल्डर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। फोल्डर में क्या है, आपकी जो एक्स्ट्रा फाइल्स है वो सब देखने को मिल जाती है। जैसे अभी हम चलते हैं डाउनलोड्स के अंदर, तो यहाँ पे इस टाइप का कोई फोल्डर नहीं है। और अगर हम चले फोटोज़ वाले फोल्डर में DCIM में, सो यहाँ पे आपको थंबनेल्स के नाम से एक हिडन फाइल फोल्डर देखने को मिल जाता है। जैसे ही हम गाइज इसकी जो डिटेल है वो निकालते हैं तो यहाँ पे आप देख पाओगे 1.83 GB में ये फोल्डर जो है इसने स्पेस लिया हुआ है। और यहाँ पे हमें इस फोल्डर के अंदर क्या देखने को मिलता है, जो मेरे पुराने फोटोज़ थे वो सब यहाँ पे सेव हो रखे हैं। सो गाइज ये कुछ एक्स्ट्रा फोटोज़ थे जो मैं पहले डिलीट कर चुका था, लेकिन जो उनके थंबनेल थे वो फ़ोन में सेव थे और वो हिडन थे। तो इस टाइप की जो भी फाइल्स एंड फोल्डर्स आपको मिले वो आपको डिलीट करने हैं अपने स्मार्टफोन की स्टोरेज से। तो अब यहाँ से हम इन्हें डिलीट करना शुरू करते हैं। तो यहाँ से मैंने इसको डिलीट कर दिया। इसके बाद मैं बारी बारी ये जो अलग टाइप के फोल्डर हैं इन सबको डिलीट करता हूँ और उसके बाद हम जो है स्टोरेज को चेक करने वाले हैं। सो ऐसे बहुत सारे फोल्डर्स जो हैं धीरे धीरे इकट्ठा हो जाते हैं हमारे स्मार्टफोन की स्टोरेज में और ये जो है काफ़ी स्पेस यूज़ कर लेते हैं। इसके अलावा गाइज आपको जो है हर एक फोल्डर में जाके चेक करना है, वहाँ पे आपको ज़रूर से देखिए यहाँ पे भी एक फोल्डर जो हिडन था वो मिल गया है मुझे। तो आपको हर एक फोल्डर में जो है इस टाइप के फोल्डर देखने को मिल जाएंगे। तो आपको क्या है बारी बारी सबको देखना है, चेक करना है और इन फोल्डर्स को जो है डिलीट करना है। गाइस इन फोल्डर्स को डिलीट करने से पहले एक बात आप ध्यान रखिएगा, आपके सामने अगर कोई यूट्यूब का फोल्डर आता है या फिर आपने कोई म्यूजिक ऐप डाउनलोड कर रखी है या फिर आपने कोई फोटो वीडियो एडिटिंग ऐप आपने डाउनलोड कर रखी है, उनकी प्लगइन्स आप कहीं गलती से डिलीट ना कर दे, वो सब आप चेक कर लीजिएगा, उन सबको आप छोड़ दीजिएगा और उसके अलावा जो फोल्डर्स आपको मिले वो सब आप डिलीट कर दीजिएगा। सो यहाँ पे मैंने अब 3-4 फोल्डर्स को जो है डिलीट कर दिया है और अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं जो स्पेस है वो 60.98 GB हो चुका है। इससे पहले 61 पॉइंट कुछ था, तो यहाँ पे 1 GB का जो स्पेस है वो खाली हो चुका है। तो अब ऐसे अगर मैं बारी बारी जो सारे फोल्डर्स है ढूंढ के डिलीट करूँगा तो मेरे फ़ोन में से काफ़ी हद तक जो स्पेस है मुझे खाली मिल जाएगा। ऐसे ही मैंने जिस स्मार्टफोन से मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ उसमें भी मेरा अराउंड 22 GB का जो अदर स्पेस है वो देखने को मिला था और मैंने डिलीट किया तो अराउंड 10 GB जो स्पेस है वो मेरे को खाली मिला। तो इसीलिए मैंने सोचा, क्योंकि बहुत से लोगों को जो है स्टोरेज से रिलेटेड प्रॉब्लम रहती है उनके स्मार्टफोन में, तो ये वीडियो बनाने का मैंने सोचा और उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को ज़रूर से कुछ हेल्प मिलेगी, आपको स्टोरेज से रिलेटेड जो भी इशू आपके सॉल्व हो जाएंगे। लेकिन इसके अलावा भी आपको अगर कोई इशू आता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हो या फिर आप इंस्टा और FB पे पूछ सकते हो, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो इसे भी लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि लेटेस्ट जो वीडियोस हैं वो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचती रहे। So guys thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।